Sapno ka Divyalok AstroDreams में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जय माता दी, जय गुरुदेव। प्रिय दर्शकों, श्रावण एवं पुरुषोत्तम मास की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। हर हर महादेव। इसी के साथ आज ज्योतिष में जानिए शनि केतु की युति के विषय में। प्रिय दर्शकों, शनि जहाँ परिश्रम का कारक है, वहीं केतु वैराग्य का कारक है। दोनों ही पाप ग्रह हैं और दोनों के बहुत सारे गुण आपस में मिलते हैं। केतु की इस सीरीज़ में आपको केतु से संबंधित उसके गुण धर्म मैं आपको बता चुकी हूँ। शनि एक बहुत ही धैर्यवान, परिश्रम का फल देने वाला, बहुत अधिक परिश्रम करवाने वाला और शुभ कर्तरी योग में व्यक्ति को स्मार्ट बनाने वाला ग्रह है। माइंड से व्यक्ति को बहुत सुदृढ़ बनाने वाला ग्रह है। जब दोनों शनि और केतु एक पॉइंट पे आके, एक डिग्री पे आकर के बहुत नज़दीक आ जाते हैं तो वह इनका कंजंक्शन कहलाता है। जब दोनों एक ही भाव में होते हैं और डिग्रियां जिन जब बहुत नज़दीक होती हैं तो उसे शनि केतु की युति कहा जाता है। वास्तव में शनि केतु की युति को एक शुभ युति नहीं माना जाता, इसे प्रेत योग माना जाता है, अभिशापित योग और अनेक प्रकार के योगों से इसे संबोधित किया जाता है, अशुभ योग माना जाता है। लेकिन यह योग अशुभ नहीं होता। बहुत सारे लोगों की लाइफ में यह योग बहुत शुभ बन करके खिलता है यदि केतु और शनि दोनों ही शुभ स्थिति में हो। यदि शनि शुभ प्रभाव में हो, यानी कि शनि उच्च का हो, शनि केतु के आगे पीछे अच्छे ग्रह हों, सौम्य ग्रह हों, यानी शुभ कर्तरी योग हो जाए तो यह युति व्यक्ति को प्रसिद्ध भी बनाती है। मेडिटेशन में ऐसा व्यक्ति अपने किसी सामाजिक या स्पिरिचुअल लक्ष्य को अचीव करता है। तो चलिए जानते हैं जब शनि केतु की युति प्रथम भाव में होती है, फर्स्ट हाउस में होती है, तो कैसा फल देती है। जिस भी जातक के, चाहे वह स्त्री हो या पुरुष हो, कोई भी हो, उनके जब लग्न में यह युति होती है तो ऐसा व्यक्ति सत्य बोलने वाला होता है, लेकिन थोड़ा सा मन से भीरू होता है, यानी कि डरने वाला होता है। अपने विचारों को खुल करके सबके सामने प्रकट नहीं करता है, स्ट्रेट फॉरवर्ड होता है, लेकिन फिर भी अपने विचारों को सबके सामने प्रकट नहीं करता। जब प्रकट करता है तो कॉन्फ्लिक्ट्स होने की संभावनाएं रहती हैं। स्ट्रेट फॉरवर्ड होने के कारण से, मन में कुछ ना रखने के कारण से, जो गलत है उसे गलत कहना, जो सही है उसे सही कहना होने कहने के कारण से ऐसे व्यक्ति को लोग एरोगेंट भी कहते हैं। ऐसे व्यक्ति का क्योंकि सेवन्थ में राहु आ जाता है और अगर सेवन्थ के लॉर्ड की पोजीशन अच्छी ना हो तो जो गृहस्थ जीवन होता है वो भी अफेक्ट होता है। ऐसे व्यक्ति का विवाह लेट होता है जिसके शनि केतु की युति लग्न में आ जाए, या समय से पहले विवाह हो जाएगा और उस विवाह में समस्याएं रहेंगी, या दूसरा विवाह होने की स्थिति बन जाती है शनि केतु की युति लग्न में होने के कारण और उसका इम्पैक्ट सेवन्थ हाउस में होने के कारण। यदि शनि का प्रभाव अच्छा हो, शनि शुभ कर्तरी योग में हो, तो ऐसा व्यक्ति महायोगी भी बन सकता है। ऐसे व्यक्ति का अपने ऊपर कंट्रोल भी होता है और ऐसा व्यक्ति बहुत सारे लोगों की प्रेरणा का स्रोत भी बन सकता है।
ऐसा व्यक्ति किसी एनजीओ से जुड़ करके काम कर सकता है, मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव हो सकता है, मेडिकल फील्ड में हो सकता है, कोई साइकेट्रिस्ट हो सकता है या फिर योगा ट्रेनर हो सकता है, या पीटीआई, डी डीपीई इस टाइप के जो भी होते हैं वो जो करियर लाइन होती है वो ऐसे व्यक्ति चूज़ करते हैं, या चूज़ ना भी करें तो इनका संबंध होता है इस लाइन से। सेकंड भाव में जब यह युति आ जाती है तो ऐसे व्यक्ति की जो वाणी होती है वो अलगाव करने वाली होती है, यानी कि ऐसा व्यक्ति जब भी कोई बात बोलेगा तो बिना सोचे समझे या फिर सोच समझ कर भी बोलेगा तब भी किसी का ध्यान रखे बिना जो अपनी बात है वह पूरी करेगा। वाणी दोष भी हो सकता है, आंखों की समस्या भी हो सकती है। यदि द्वितीय भाव में शनि केतु की युति है, आंखों में थोड़ा सा तिरछापन या टेढ़ापन जिसे कहते हैं वह हो सकता है। यदि अशुभ है शनि केतु की युति, शनि और केतु दोनों ही शुभ नहीं हैं तो ऐसे व्यक्ति को धन जोड़ने में समस्या आती है। ऐसा व्यक्ति समझ ही नहीं पाता है कि धन को एक्यूमुलेट कैसे करे, मनी एक्यूमुलेशन में प्रॉब्लम आती है। ऐसा व्यक्ति खाने पीने में भी कम ही रुचि दिखाने वाला होता है या धीमा खाने वाला होता है या भोजन छोड़ने वाला होता है ऐसा व्यक्ति। ऐसे व्यक्ति का जो कुटुंब होता है वह बड़ा हो तब भी उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वह एकांत में रहना पसंद करता है। जब तृतीय भाव में शनि केतु की युति होती है तो ऐसा व्यक्ति अपने भाई बहनों से, अपने दोस्तों से और जो आस पड़ोस में रहने वाले पड़ोसी होते हैं, नेबर्स होते हैं, उनसे एक डिस्टेंस बना करके रखता है, उनके बीच ज़्यादा फंसने वाला नहीं होता है। सहायता करता है, ज़रूरत पड़ने पे सहायता करने वाला होता है और उसके बाद पीछे हट करके अपना काम करने वाला होता है। बहुत ज़्यादा किसी के बीच में फंसने वाला नहीं होता है, या हम ये कहें कि जो मुसीबत के समय काम आता है ऐसा व्यक्ति शनि केतु की युति यदि थर्ड हाउस में है तो ऐसा व्यक्ति इस तरह के नेचर का होता है। ऐसा व्यक्ति घूमने फिरने का भी ज़्यादा शौकीन नहीं होता है। जब चतुर्थ भाव में यह युति होती है तो ऐसे व्यक्ति की माता को किसी प्रकार का कोई बहुत ज़्यादा कष्ट रहता है या ऐसे व्यक्ति का मन अपने घर में नहीं लगता है। मन में एक उलझन, कलह कलेश का वातावरण घर में रहने पे बना रहता है। और जब यह युति द्वितीय भाव में होती है तब भी यह देखा गया है कि क्योंकि चतुर्थ भाव में शनि की दृष्टि भी पड़ती है और शनि केतु का संयोजन शनि को और थोड़ा सा क्रूर बना देता है, क्योंकि दोनों ही तमोगुणी या पापात्मक ग्रह कहलाते हैं। द्वितीय भाव में जब शनि बैठता है, शनि केतु की युति होती है, तो चतुर्थ भाव को भी यह अफेक्ट करता है। तो ऐसा व्यक्ति किसी कारण से घर पे नहीं रह पाता है, या फिर चतुर्थ में जब यह युति होती है तो ऐसे व्यक्ति को घर में शांति प्राप्त नहीं होती है, घर से भागने का मन करता है। फोर्थ हाउस में जब यह युति होती है तो ऐसे व्यक्ति के घर में पानी का रिसाव या फिर रिसाव वाली जगह पे कमरा हो, या फिर व्यक्ति को श्वास की समस्या या उसकी माता को श्वास की समस्या रह सकती है। शनि केतु की युति वाले जातक को समझना थोड़ा कठिन होता है। पंचम भाव में जब शनि केतु की युति आती है तो ऐसा व्यक्ति किसी एक सब्जेक्ट में बहुत सुपर इंटेलिजेंट होता है, किसी एक सब्जेक्ट की तह तक जाता है। अब ये डिपेंड करता है कि उसके पंचमेश की स्थिति क्या है, वो क्या अच्छे मार्क्स उसमें ला पा रहा है या उसमें वो अच्छा अपने आप को प्रेजेंट कर पा रहा है अच्छे ढंग से, ये डिपेंड करता है। लेकिन प्रेम के लिए यह युति अच्छी नहीं होती है। ऐसे लोगों को दूसरी जाति या फिर ऐसे लोगों को दूसरे धर्म या कुछ भी इस टाइप के लोगों से प्रेम हो सकता है। लेकिन प्रेम सफल हो जाए इसकी कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि जो केतु है वह अलगाव दिखाता है। शनि और केतु दोनों ही पीड़ादायक ग्रह हैं, तो जिनके शनि केतु की युति होती है ऐसे लोगों के जीवन में एक पीड़ा ज़रूर रहती है, एक गहरी पीड़ा रहती है। अगर प्रथम भाव में है, द्वितीय भाव में है, तृतीय भाव में, कहीं पे भी है तो एक पीड़ा रहती है ऐसे लोगों के जीवन में। जब सिक्स्थ हाउस में शनि केतु की युति होती है तो ऐसा व्यक्ति कॉम्पिटिशन्स को ढंग से फाइट नहीं कर पाता, ऑब्स्टेकल्स आते हैं कॉम्पिटिशन को फाइट करने में। या ये कह सकते हैं कि सैटर्न जहाँ पे सिक्स्थ में अच्छा रिजल्ट दे सकता है वहाँ पे केतु के कारण इतना अच्छा रिजल्ट नहीं दे पाता। तो शनि केतु की युति वाले लोगों को आ, किस टाइप की फील्ड्स में जाना चाहिए, उनको मेडिकल फील्ड चूज़ करनी चाहिए, सेवा भाव उनको आ, सेवा भाव से जुड़ कर के जो जॉब्स हैं जैसे साइकेट्री है या यानी कि मनोवैज्ञानिक होते हैं या फिर जो एन जी ओज चलाते हैं, उस टाइप के कार्यों की ओर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। सेवन्थ में जो सैटर्न केतु की युति होती है तो this is not good for partnership and for marriage purposes, ये बिल्कुल भी अच्छी नहीं होती है। क्यों? क्योंकि ऐसे लोगों को कोई ना कोई एक बहुत सी ज़्यादा एक असंतुष्टि की भावना होती है, या इनके पार्टनर को इनसे रहेगी या इनको रहेगी, यानी कि कुल मिलाकर रिजल्ट इतना अच्छा नहीं रहता है। जो आपके बिज़नेस होते हैं वो भी इतने अच्छे नहीं चलते हैं, धोखा मिलता है बार बार, बिज़नेस में उतराव चढ़ाव रहते हैं। तो यानी कि एक अच्छी स्थिति सेवन्थ हाउस के लिए नहीं कही जा सकती। एट्थ हाउस में तो बिल्कुल ही अशुभ युति कहलाती है यह। क्यों? क्योंकि यह युति एट्थ हाउस वैसे भी रंध्र गृह कहा जाता है, तो यहाँ से मृत्यु, आयु, दुर्घटना इत्यादि देखी जाती है। तो जब शनि केतु की युति यहाँ पर हो जाती है तो ऐसे व्यक्ति को या तो तंत्र मंत्र से जुड़ करके रहना पड़ता है, या फिर ऐसे व्यक्ति को अपने जीवन में किसी बीमारी से, लंबी बीमारी से जूझना पड़ता है, ऑपरेशन से, या फिर कोई ऐसा ट्रॉमा झेलना पड़ता है, यानी कि एट्थ भाव में भी यह युति इतनी शुभ नहीं मानी जाती है। यह युति यदि नाइन्थ में है तो ऐसा जो जातक होता है उसका जो पिता है वह बहुत भक्ति करने वाला या तंत्र प्रकार की भक्ति करने वाला या फिर योगा मेडिटेशन से जुड़े हुए ऐसों के पेरेंट्स हो सकते हैं।
ऐसे व्यक्ति को यात्राओं में विघ्न का सामना करना पड़ता है। भाग्य में भी शनि केतु की युति इंसान को कमी देती है। यदि यहाँ पे बृहस्पति की दृष्टि है तो यह युति बहुत ही उत्तम बन जाती है। जब जब इस युति पे बृहस्पति की दृष्टि पड़ेगी तो यह युति बहुत ही फलदायक होगी। ऐसे लोगों को भाग्य का भी साथ मिलेगा और ऐसे लोगों के कार्य भी उत्तम रहेंगे। नाइन्थ में यह युति व्यक्ति को कुछ हद तक सफल भी करती है। डिपेंड करता है कि इस युति पे बृहस्पति की दृष्टि पड़ रही है या नहीं पड़ रही है, या किसी अच्छे ग्रह की दृष्टि अगर इस पर पड़ जाए तो दुष्फलों में कमी हो जाती है। टेंथ में शनि केतु की युति व्यक्ति को एक अच्छा समाज सेवक बना सकती है, काउंसलर बना सकती है, मेडिकल फील्ड में ऐसा व्यक्ति जा सकता है, साइकेट्री में जा सकता है, योगाभ्यासी बना सकती है, योगा ट्रेनर बना सकती है। लेकिन केतु कर्म में कमी करता है, यानी कि ऐसे व्यक्ति को अगर कोई वो बिज़नेस स्टार्ट करता है या कोई काम करता है तो उस काम में एक बार बिज़नेस बंद होकर फिर उसे दोबारा से कोई दूसरा बिज़नेस स्टार्ट करना पड़ सकता है। इलेवेंथ हाउस में शनि केतु की युति बिल्कुल भी अच्छी नहीं मानी जाती। ऐसा व्यक्ति मेहनत बहुत करता है लेकिन आय ऐसे व्यक्ति की अच्छी नहीं हो पाती। अपने से बड़ों से लड़ाई झगड़े रहते हैं, भाई बहनों से लड़ाई झगड़े रहते हैं, इनकम इतनी अच्छी नहीं हो पाती है, तो ऐसे व्यक्ति के लिए ये युति शुभ नहीं होती। शनि केतु की युति ट्वेल्थ में जब होती है तो ऐसा व्यक्ति घर से बाहर रहना पसंद करता है। घर से बाहर जाकर के ऐसे व्यक्ति को सफलता प्राप्त होती है। घर से बाहर ऐसा व्यक्ति लोगों के द्वारा पूजित भी होता है। अब शनि केतु की युति के विषय में एक और बात, अगर यह शनि केतु की युति किसी भी भाव में है और अशुभ है, अशुभ यानी कि शनि नीच का हो गया, शनि केतु के आगे पीछे सूर्य या मंगल हो गए, तो यह युति व्यक्ति को बीमार रख सकती है आजीवन। यह युति व्यक्ति को दुर्भाग्यशाली बना सकती है। यह युति व्यक्ति के कार्य नहीं बनने दे सकती है। व्यक्ति आपराधिक प्रवृत्ति का भी हो सकता है। अब उपायों की बात करें कि उपाय क्या किए जाएं, तो इससे संबंधित नीम के उपाय कर सकते हैं। नीम की कंघी का प्रयोग कीजिए, नीम के वृक्ष की पूजा कीजिए, नीम के वृक्षों का आरोपण कीजिए, हनुमान जी की उपासना कीजिए, गणेश जी की उपासना कीजिए, विघ्न विनाशक की शरण में चले जाएं, एकादशी के व्रत कीजिए, सैटर्न के व्रत कीजिए और अपना संबंध हॉस्पिटल से जोड़ करके रखिए। अपना संबंध रोगियों से और दीन दुखियों से जोड़ करके रखिए। जब आप अपने आप को दीन दुखी या रोगी या हॉस्पिटल से जोड़ करके रखेंगे तो आप वहाँ पे डोनेशंस करेंगे तो आप देखेंगे कि इसके कुप्रभावों में धीरे-धीरे कमी आनी स्टार्ट होगी। उपाय और भी बहुत हैं, लेकिन यह होरोस्कोप देख करके ही पता चलता है। कभी-कभी शनि केतु की युति बेअसर हो जाती है। कब? जब सैटर्न और केतु की डिग्री बहुत आपस में दूर हो, दूरी पे हो, तो एक ही भाव में रहने पर भी दोनों ही कोई बैड रिजल्ट, एडवर्स रिजल्ट नहीं दे पाते हैं। जब शनि केतु पे बृहस्पति की दृष्टि पड़ जाए तो ऐसा व्यक्ति तो पूजित हो जाता है, तभी इस युति का हम यही कह सकते हैं कि दुष्प्रभाव तो खत्म हो गया। तो इस प्रकार से आप अपने होरोस्कोप में देखकर पता लगा सकते हैं कि यह युति आपको किस प्रकार का परिणाम दे रही है। धन्यवाद। जय गुरुदेव।